जैसी किशना बच्चों, आज हम लोग कक्षा दो की इंदी विश्य का पाठ संख्या तीन, छोटे से बड़े का प्रस्न संख्या 6 का अध्यन करेंगे, कौन से प्रस्न का? छेंप, 6 का अध्यन करेंगे, शही वाक्य के आगे, शही वैगलत वाक्य के आगे, गलत का निशान लगाईए, ठीक है, शही वाक्य के आगे, शही वैगलत वाक्य के आगे, गलत का निशान लगाईए, तो सबसे पहले क्या है, देखो बच्चों, कव मैं क्या है, खेत उबड खाबड नहीं था कविता में क्या बताया गया कि खेत उबड़ खाबड नहीं था क्या था खेत उबड़ खाबड था इसलिए ये वाकिया गलत है खेत उबड़ खाबड नहीं था मतलब ये गलत लिख रहा है खेत उबड़ खाबड था इसलिए ये गलत है तो हमें आगे गलत का निशान फिर खा गया है बीज पौदा बन गया था बीज पौदा बन गया था बीज पौदा तो सही है खा बीज पौदा बन गया था ना तो ये सही है इसके लिए इसके आगे राइट का निशान फिर कहा है गः पेड की चाया दूर दूर तक फैले वी थी पेड की चाया दूर दूर तक फैले वी थी ना तो ये भी सही है इसके लिए इसके आगे भी राइट का निशान पौदा राबरा लहरा रहा था पौदा राबरा लहरा रहा था गर ये भी सही तो इसके आगे भी राइट का निशान समझ गए बच्छो क्या है प्राश्ण सही वाक्य के आगे वह गलत वाक्य के आगे गलत का निशान लगाना है ठीक है क्या है खेत उबड़ खाबड नहीं था ये गलत वाक्य है खेत उबड़ खाबड था तो इसलिए हमने पीछे ये गलत वाकिय है तो हमने क्या लगया गलत का निशान खेत उबड़ खाबड नहीं था मतलब ये वाकिय गलत है ठीक है खेत उबड़ खाबड था खाब क्या है बीज पौदा बन गया था सही है तो इसलिए हमने क्या लगया राइट का निशान अब नीचे आईए सांतवे प्रस्ट में क्या सुन्दर लेख लिखे सुन्दर लेख लिखे क्या सुन्दर लेख छोटे से बड़ बड़े बने हैं चोटे से बड़ बड़े बने है इस सुन्दर लेख को आपको यहाँ पर वापस अच्छे अक्षरों में अच्छी लेखनी में लिखना है तो क्या है चोटे से बड़ बड़े बने है चोटे से बड़ बड़े बने है इस सुन्दर लेख को आपको वापस बार बार लिखना है ठीक है क्या था चट्टा प्रस्ण सही वाक्य के आगे सही गलत वाक्य के आगे गलत का निशान लगाई है खेत उबड़ खाबड नहीं था क्या है खेत उबड़ खाबड नहीं था खेत उबड़ खाबड था इसलिए ये वाक्य गलत है बीज पौदा बन गया था राइट सही है पेड की छाया दूर दूर तक फैली हुई थी सही है पौदा राबरा लहरा राता सही है ठीक है फिर सुन्दर लेक को लिखना है छोटे से बड़ बड़े बने हैं जाइशी किसना